आपका स्वागत है हम फलकतन के सीरीज में बात कर रहे हैं सुत्रों के बारे में जो तिस में जो सुत्रों बताए गए है उसके हिसाब से आपको अपने कुण्ड़ी में जो हम बताने जा रहे हूँ जरूर देखिए और उसका फल वैसे ही प्राप्त होगा आप जरूर अपने कुंड़ी का coefficient करेас spéकते हैं कि कोई सा भी लगनो हो जो सूत्र बता रहे है वह बता रहे है कि कोई सा भी लगनो हो आपका आगर जो लगना से नवम भाव हो भागय भाव पहो होता है वह अगर सूरिय बल्वान शूरिय बैठां वहगा तो आपको जो उसका फल प्राप्त होगा वो भोती अच्छा प्राप्त होगा इसका आल सही होगा कि आपको धन की कोई कमी ने रहेगी संतान का भी सुख प्राप्त होगा संतान और धन का पूर्ण सुख जो है आपको प्राप्त होगा आप उसे भोग सकेंगे ये एक सरल सा सुत् जो आप अपने जो भी जात कर जाती का है अपने कुणली में देखिए कि लगनवाव myself जो नौन है उसके सांसे पंचम होने के का 150 का पूर्寨 का शूर्य ना Created गवाव में हैं और यहां का कारग भी है तो सुक हैं बैठ्टके आपको जो भी भल हमने बताए वह सब अपको प्राप्त होंगे तो आप यह सरलसा शूतर जानिए कि अगर सुर्य आपके नवाव में होने से और ओर यह नवाम होने से और यह आपका यहां से देखा जाता है तो सनतान का पुर्ण सुख इसको प्राप्त होगा और आपको यह नवन भाव हो हो मिया साथ और यह आपका लश्मी भाविछ थो ड़न का भी पूरा सूख आपको प्राप्त होग यहां का कारक भी है और तो बल्वान सूर्य आपके कुण्ली में नवह भाव में बैठा है तो यह इस्थिति जो हमने बताई हुआ आपके लिए पूर्णा होगे आप जरूर अपने कुण्लियों में देखें कि आपको संपुर्ण सुख उसका मिलेगा संतान का और धन का आप संप्राइब की जगर आप यह तक आप में सब्क्राइब नहीं किया है और साथ-साथ अब लाइकान बी क्लिक कीजिए जिससे वीडियो अपलोट होने पर आपको इमेजियर इंप्रमेशन मिलेगे और आप वीडियो देख सकेंगे आपको अमारे वीडियो अगर पसंद आ जरूर आपको अगर प्रामर्स प्राप करना चाते हैं अपने चैनल को सब्क्राइब किया और साथ-साथ वीडियो को लाइक किया इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद झाल आपको जर梁 है कि वीडियो देंगा आपको अन्मार्स प्रापकोुक्राइब को सब्क्वर 556 वीडियो有點 बते हैं झाल झाल